मौसम और अन्वेषा के स्कूल टाइमिंग के बदलने से मेरे भी रूटीन में आजकल कुछ चेंज आ गया है। अन्वेषा के स्कूल की टाइमिंग हो गई है 9:45, जिसके कारण मैं तो सुबह ही उठ रही हूँ और काम का थोड़ा सा पैटर्न <laughs> चेंज हो गया है। तो सुबह सुबह उठ कर के पहले हस्बैंड को ब्रेकफास्ट वगैरह बना करके कराया, उसके बाद में ही मैंने झाड़ू लगाई है, क्योंकि सुबह को हस्बैंड 7:30 के करीबन निकल जाते हैं, इसलिए उनको पहले ब्रेकफास्ट वगैरह बनाना कर देना मेरी प्रायोरिटी होती है। तो बस हस्बैंड को ब्रेकफास्ट दिया, उसके बाद में मैंने जो भी क्लीनिंग का काम था, थोड़ा बहुत झाड़ू वगैरह लगाने का काम था वो कर दिया है, डस्टिंग कर दी है। उसके बाद में मैं नहा लिया है मैंने। और नहाने के बाद में आजकल चूँकि माह का महीना चल रहा है, माघ का महीना चल रहा है, तो इस टाइम पर सुबह को वैसे तो जल्दी स्नान करने की प्रथा है, लेकिन मैं नहीं कर पाती इससे जल्दी। तो अभी 7:30 हुए हैं, हस्बैंड अभी ऑफिस के लिए निकले हैं, तो मैंने नहा लिया है उनके जाने से पहले ही। और अब बस जैसे ही वो निकले हैं ऑफिस के लिए तभी मैं पूजा करने के लिए बैठ गई हूँ। तो बस अभी मेरे को अभी एक घंटा के करीबन लगेगा। मैं अपनी पूजा से फ्री होने के बाद में अन्वेषा को जगाऊंगी और उससे पहले ही अन्वेषा जग जाएगी, फिर उसका ब्रेकफास्ट वगैरह मैं बनाऊंगी। बाकी तो मैंने सारी प्रिपरेशन वगैरह कर दी है। सुबह में मैंने पाव भाजी बनाई थी आज अन्वेषा के टिफ़िन के लिए, तो हस्बैंड भी वही पाव भाजी खा करके गए हैं, अन्वेषा को भी टिफ़िन में वही पैक करके दिया है। अच्छा, रात की सब्ज़ी बची थी, रात को पनीर बनाया था मैंने, तो अन्वेषा तो पनीर से खाएगी, अभी उसने पाव भाजी नहीं खानी है, वो लेकर के जा रही है। मेरे लिए <laughs> पाव नहीं बचे थे तो मैं भाजी के साथ में पराठा बना रही हूँ अपने लिए। तो इस तरीके से अन्वेषा मैं दोनों आज साथ साथ बैठ कर के नाश्ता कर लेंगे। 9:30 हो गए हैं और अन्वेषा का टिफ़िन भी मैंने पैक कर दिया है। खाना बना करके थोड़ा ठंडा करने के लिए रखती हूँ जिससे कि ख़राब ना हो जाए। और बस उसके फ्रूट और लंच मैंने पैक कर दिया है और अभी हम लोग बैठ कर के ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। तो ये 10-15 मिनट हैं जब अन्वेषा को ब्रेकफास्ट भी करना है, रेडी भी करना है, और बस थोड़ी सी हमारी चिट चैट हो जाती है मम्मी बेटी की। और बच्चों के साथ में कम्युनिकेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इससे बच्चे आपको एक फ्रेंड की तरह समझते हैं और जब आपका फ्रेंडली बिहेवियर बच्चों के साथ में रहता है तभी बच्चे आपके साथ में अच्छे से अपनी कोई भी प्रॉब्लम शेयर कर पाते हैं। अदरवाइज़ अगर आप 24 घंटे बच्चों को गुस्सा ही दिखाते रहेंगे या डिसिप्लिन में लाने की कोशिश करेंगे तो बच्चे धीरे धीरे करके अपनी मन की बात आपसे बताने से डरने लगते हैं। तो मैं अन्वेषा के साथ में फ्रेंडली रहने की कोशिश करती हूँ। तो बस उसको अन्वेषा को भेज करके स्कूल के लिए, और अभी मैं आ गई हूँ वापस से किचन में। मैंने ब्रेकफास्ट तो कर लिया था लेकिन चाय नहीं पी थी, तो चाय गरम करके अभी पीऊँगी।
और अन्वेषा के स्कूल जाने से ना मैं भी अपने रूटीन पर आ गई हूँ। अभी देखिए 9:50 हुआ है और मेरे ऑलमोस्ट काम हो चुके हैं, बस मॉपिंग रहती है, तो पूरा घर सेट हो चुका है, बस मॉपिंग करके और फिर मैं फ्री हूँ। फिर बस लंच की तैयारी जो भी करनी होगी वो करूँगी और टेन ओ क्लॉक, टेन फिफ्टीन तक मैं फ्री हो जाऊँगी। और मेरे साथ साथ ना मुझे ऐसा लग रहा है कि सूर्यदेव भी अपने रूटीन पर वापस आ चुके हैं। बड़े दिनों के बाद में मॉर्निंग में बड़ी अच्छी सी धूप निकली है। वैसे कल भी निकली थी लेकिन वही है ना, कल थोड़ी सी बहुत ज़्यादा कड़क नहीं थी, आज सुबह से ही कड़क सी धूप निकली है। तो मैंने एक लॉट तो कपड़ों का धो दिया है, दूसरी बार मैंने फिर से लॉन्ड्री लगाई है और आज मशीन को डी स्केल भी करना है, उसके बाद में बाहर जाना है। मैं आप सबके साथ में शेयर करूंगी कुछ ऐसे बहुत ही इफेक्टिव से प्रोडक्ट जो मैंने पूरी सर्दी यूज़ किए हैं और अब मैंने उनको ना दोबारा से मंगाया है, तो मुझे लगा कि शायद आप सबके साथ में शेयर करूंगी तो अच्छा रहेगा, जो पर्सनली मैं यूज़ कर रही हूँ आजकल। अगर आप अपनी स्किन हेयर के लिए यूज़ करेंगे तो आज साथ में एक DIY भी शेयर करूंगी। तो पहले चाय पी लेते हैं गर्मा गर्म, आप भी ले लो एक कप चाय गर्मा गर्म, और चाय मिल जाती है ना, फिर अपने काम को बिल्कुल एनर्जी के साथ में, फुल एनर्जी के साथ में हम शुरू कर पाते।
मॉपिंग के बाद में मैं वापस से आ गई हूँ अपना DIY रेडी करने के लिए, जिसकी कुछ तैयारी मैंने रात को भी की थी। तो इसके लिए मैंने लिया है ये मोल्डेड क्ले। मोल्डेड क्ले के दो सॉफ्टनर और हार्डनर आते हैं, उनको दोनों को आपस में अच्छे से डो तैयार करने के बाद में मैंने फ्लोर के ऊपर एक थोड़ा सा टेलकम पाउडर डाल दिया है और उस टेलकम पाउडर की हेल्प से मैंने इसको अच्छे से एक पतली स्ट्रिप बना ली है और जो एक्स्ट्रा टेलकम पाउडर था ना उसको हटा दिया है। तो मैंने दो स्ट्रिप काटी हैं, इसमें मेजरमेंट कुछ नहीं है, बस थोड़ी लंबी करके लेनी है, चौड़ाई बिल्कुल इक्वल रहे इस करके मैं यहाँ पर आ, स्केल का हेल्प ले रही हूँ। और इस तरीके से ये क्राफ्ट नाइफ होता है ना, इसकी हेल्प से मैंने कट कर लिया है। तो आसानी से बिल्कुल ठीक तरीके से ये कट हो गई है। दो स्ट्रिप कट करने के बाद में मैंने एक विनेगर की बॉटल ली है, उसके बेस में मैंने इसको ग्लू की हेल्प से स्टिक कर दिया है। ये लगभग एक इंच चौड़ी करीबन पट्टी मैंने जो कट की थी ये मोल्डिंग क्ले की, वो इसके ऊपर चिपकाई है और एक पट्टी मैं ऊपर के साइड में भी इस तरीके से घुमाते हुए चिपका दूंगी। तो ग्लू की हेल्प से ही चिपकाना है, अच्छे से चिपक जाएगी, 15-20 मिनट लगेंगे इसको ड्राई होने में। और इसको बिल्कुल स्मज कर देना है जिससे कि इसके अंदर कोई भी क्रैक वगैरह ना दिखे। मोल्डेड क्ले है तो बहुत ही आसानी से हो जाती है। अब इसी क्ले का बचा हुआ हिस्सा लेकर के मैंने इसके ऊपर रोल किया और रोल करने के बाद में इस तरीके से डिज़ाइन बना रही हूँ। आप ग्लू से जो भी डिज़ाइन बनाएंगे ना वो आसानी से इसके ऊपर चिपक जाएगा और चिपकाने में इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगती। चाहें तो इस काम को हम वॉल पुट्टी की हेल्प से भी कर सकते हैं, लेकिन वॉल पुट्टी ड्राई होने में बहुत ज़्यादा टाइम लेती है। मैं इस करके इसका यूज़ किया है। पूरी बॉटल के ऊपर मैंने इस तरीके से डिज़ाइन बनाए हैं, दो बड़ी लीफ और दो यहाँ पर दरवाजे के जैसे डिज़ाइन बनाया है। बीच में मैंने कुछ बटन्स जैसे बनाए हैं और इसको अच्छे से सूखने के लिए दिया मैंने। जब ये अच्छे से ड्राई हो जाएगा, बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं होना चाहिए, सेवेंटी परसेंट के करीबन ड्राई हो जाएगा, तो एक पिन की हेल्प से मैंने यहाँ पर बारबेक्यू स्क्यूअर लिया है। उस बारबेक्यू स्क्यूअर की हेल्प से मैंने पूरी बॉटल में जहाँ पर भी ये लंबी लंबी लाइन्स हमने बनाई थी ना, उसके चारों तरफ मैंने इस तरीके से डॉट्स बना दिए हैं, दोनों दरवाज़ों के ऊपर भी और इन दोनों लीव्स के ऊपर भी। ऊपर के साथ में जो मैंने डॉट्स लगाए थे इसको इम्प्रेशन दिया है मैंने। जो स्केच पेन होता है, स्केच पेन के बैक साइड से मैंने इसमें इम्प्रेशन दिया है। और उसके बाद में जब ये ड्राई हो गया तो अब मैं इसके ऊपर करूँगी फैब्रिक्रिल के water based colour. Water based colour हैं, बहुत ही आसानी से इसके ऊपर हो जाएगा। मेरे थोड़े से पुराने हैं जिसकी वजह से ये थोड़े से गाढ़े हो गए हैं, थिक हो गए हैं, लेकिन इसी तरीके से करना है और गाढ़े हो गए हैं तो इनका इफ़ेक्ट और भी ज़्यादा खूबसूरत आ रहा है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर रेड कलर दोनों दरवाज़ों में कर दिया और दोनों लीव्स में मैंने ग्रीन कलर किया है। इसके बाद में जब ये कलर सूख गया तब मैंने एक्रेलिक पेंट लिया है रेड कलर का और उसके बाद में इसके चारों तरफ मैं इस एक्रेलिक पेंट को कर दूंगी।
लैंप में जो मैं पेंट कर रही हूँ वो उसको मैंने सूखने के लिए दिया है और तब तक मैं आपको दिखा रही हूँ अपने बेस्ट स्किन केयर और हेयर केयर प्रोडक्ट। यूँ तो मैं इनको पहले भी यूज़ कर चुकी हूँ, दोबारा से मंगाए हैं, इसीलिए आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। और इसमें कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं जिनको अगर आप रेगुलर यूज़ करते हो ना तो आपको उसके विजिबल रिजल्ट देखने के लिए मिलेंगे, जो कि मुझे खुद को भी महसूस होते हैं, इसीलिए मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो अपने all time favourite product share कर रही हूँ। और वैसे भी अभी विंटर भी है और शादियाँ वगैरह भी आने वाली हैं, तो मैंने कुछ सामान अपने लिए मंगाया है। इस साल मैंने सोचा है अपनी केयर पर स्पेशली ध्यान दूंगी, एक नई रजनी आपको आने वाले टाइम में देखने के लिए मिले। तो फ़िलहाल मैंने क्या मंगाया है, सबसे पहली चीज़ ये है एक hair oil, wow skin science का अर्गन ऑयल। और अर्गन ऑयल के बेनिफिट बहुत ज़्यादा हैं आपकी बालों के लिए। यह है इसका कोम। अच्छा, ये ऑयल जो है इसको ना आप डायरेक्ट यूज़ ना करें, इसको किसी भी ऑयल में मिक्स करके फिर यूज़ करें। हालांकि इसके साथ में कोम दिया है, लेकिन अर्गन ऑयल को आप अगर जैसे नारियल तेल या जो भी आपका रेगुलर ऑयल आप हेयर के लिए यूज़ करते हैं उसमें मिक्स करके करेंगे तो इसके बेनिफिट आपको ज़्यादा मिलेंगे। एक बार आप लोगों के कमेंट आते हैं जब भी मैं DIY करती हूँ कि आप ना अपना नेल पेंट ठीक कर लो, तो देखो मैंने पहले नेल पेंट लगाया हुआ था, कल परसों लगाया था, तो ये अभी भी ठीक है। मैंने सोचा चलो वीडियो ऐसे ही शूट कर लेती हूँ। फ़िलहाल ये मैंने एक नई नेल पेंट का सेट मंगाया है जूस कंपनी का। पहली बार मैं जूस को ट्राई करूँगी और कलर बहुत प्यारे थे, अफोर्डेबल रेट था, तो मैंने सोचा कि ये ले लूँ। और इन तीनों कलर्स को ना एक साथ अप्लाई भी कर सकते हैं। न्यूड से शेड हैं। अब चूँकि गर्मियाँ आ रही हैं, आज मौसम बहुत अच्छा है इसीलिए गर्मियों वाली फीलिंग आ रही है, तो ये वाले तीन शेड आप देख सकते हैं। इसके बाद में मेरा बेस्ट और all time favourite face wash clean and clear. ये फोमिंग फेस वॉश होता है आपकी, स्पेशली अगर आपकी स्किन ना ऑयली है, क्योंकि मेरे क्या रहता है ऑयली हो जाती है स्किन। मेरी स्किन तो ड्राई है, लेकिन सुबह से शाम तक अगर फेस वॉश ना करो तो बहुत ज़्यादा ऑयल डर्ट चिप चिप जैसा हो जाता है। तो इसके एक वॉश से ही ना मुझे बहुत रिलीफ मिलता है, मतलब स्किन बिल्कुल क्लियर हो जाती है। तो ये मैं हाईली हाईली रिकमेंड करूँगी अगर आपकी स्किन टाइप भी मेरी तरह है तो। मेरा एक और फेवरेट प्रोडक्ट जो बन चुका है वो है एम कैफीन का कॉफ़ी फेस स्क्रब। बॉडी स्क्रब भी मुझे अच्छा लगता है और फेस स्क्रब जो है ये तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अर्गन हेयर ऑयल मंगाया है, तो इसीलिए मैंने WOW Skin Science का अर्गन शैम्पू भी मंगाया है। और अर्गन क्या है, किस तरीके से काम करता है, क्या बेनिफिट्स हैं, इसके बारे में अगर आपको ज़्यादा जानकारी लेनी है तो मैं किसी वीडियो में बता दूंगी, अदरवाइज़ आप गूगल कर सकते हैं, आपको बहुत सारे बेनिफिट्स पता चल जाएंगे। तो ये मैंने एक अर्गन शैम्पू भी मंगाया है, ये 500 ml का है, तो काफ़ी टाइम तक चल जाएगा। और हाँ, ये सारी शॉपिंग जो मैंने की है ये मैंने अमेज़ोन से की है, और अमेज़ोन से भी ऐसे नहीं की है, अमेज़ोन पर चल रही है Great Republic Day Sale, जो कि प्राइम मेंबर के लिए 14 तारीख से स्टार्ट थी और Main Event जो है वो 15 से 20 तक है। अपनी कार्ट में कुछ भी प्रोडक्ट ऐड किए हुए हैं तो उनको ग्रैब करने का बेस्ट टाइम है ये, और आपको इस टाइम पे बहुत अच्छे डिस्काउंट मिल जाएंगे। फैशन, ब्यूटी, होम अप्लायंसेज, कोई भी कैटेगरी का अगर आप कोई भी सामान लेते हैं ना तो आपको बहुत अच्छे डिस्काउंट मिल जाएंगे। तो मैंने भी जब सेल लगी है तभी काफ़ी सारी चीज़ें शॉप की हैं, और चूँकि शादियां भी हैं तो मैंने कुछ और भी शॉपिंग की है। अभी धीरे धीरे करके सामान आ रहा है तो मैं आपके साथ में हैंड टू हैंड शेयर करे जा रही हूँ। तो अभी जैसे ही बाकी का सामान भी आता है तो अगले वीडियो में शेयर करूँगी। तो आपको भी जो भी लेना है इन सारे प्रोडक्ट के लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। मतलब 50 से लेकर के 80% तक का डिस्काउंट आपको ईजीली मिल जाएगा अलग-अलग अलग-अलग चीज़ों पर, और आपको कैशबैक वगैरह भी मिलता है। मुझे तो कई सारा कैशबैक भी मिला था, क्योंकि मैं शॉपिंग करती रहती हूँ तो मेरा कैशबैक इकट्ठा होता रहता है, तो फिर वो ले लेती हूँ। अच्छा, अब की बार मैंने एम कैफीन का बॉडी स्क्रब नहीं मंगाया है, इस बार मैंने मंगाया है प्लम का ये बॉडी स्क्रब, और इसकी ना वनीला वाली खुशबू है। नेक्स्ट मैं जिस प्रोडक्ट की बात करूंगी वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी आफ्टर 30 एज के लिए, हमें यूज़ करना ही चाहिए, और वो है Kumkumadi Tailam. Kumkumadi Tailam के गुणों के बारे में अगर आपको ज़्यादा जानना है तो आप गूगल कर सकते हैं।
उसका यूज़ करने से, रेगुलर यूज़ करने से आपके वो कलर तो गोरा नहीं होता है, लेकिन आपको स्पॉटलेस स्किन मिलती है, जो ग्लास क्लियर स्किन होती है ना वो मिलती है। काफ़ी सारे एजिंग के साइंस जो होते हैं वो जाते हैं। नाइट में इसका यूज़ कर किया जाता है। इसको आप बालों में यूज़ कर सकते हैं, आप इसको नेल्स में यूज़ कर सकते हैं। आपको नेल्स की मसाज अगर करेंगे तो आपके क्यूटिकल प्रॉब्लम जो होती हैं वो नहीं होंगी। मार्केट में काफ़ी सारे Kumkumadi Tailam मौजूद हैं, मैंने कई सारे यूज़ किए हैं। उसके बाद में सबसे सस्ता और सबसे इफ़ेक्टिव आप सबके साथ में शेयर कर रही हूँ, जो कि मैं पहले भी यूज़ कर चुकी हूँ। और ये मैंने दूसरी बॉटल मंगाई है, ये देखिए। तो ये है मेरा आयुर्वेदिक Kumkumadi Tailam, Auravedic का है। और इसकी ना कुछ ही ड्रॉप्स यूज़ की जाती हैं। किसी भी, अगर आप नेल्स पे लगा रहे हैं तो आप डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, और आईब्रोज़ पर लगा रहे हैं उसको थोड़ा सा डेंस करने के लिए तो नाइट में आप हल्के हाथ से मसाज करके सो सकते हैं। इसके अलावा अगर आप बालों में किसी भी नारियल तेल में या किसी भी ऑयल में मिक्स करके इसको यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अफोर्डेबल है, एटलीस्ट जितने भी ब्रांड्स बड़े ब्रांड हैं उनसे तो अफोर्डेबल ही है। दूसरी चीज़, इसमें जो चीज़ों का यूज़ किया गया है वो लगभग 26 जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया गया है। कामा आयुर्वेद में भी मैंने, मुझे पसंद आया वो भी, क्योंकि प्योर है, ऑर्गेनिक है, लेकिन उसकी जो जड़ी बूटियां हैं उनका जो क्वांटिटी थी वो कम है, तो मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा, हाईली रिकमेंड करूँगी। मेबलिन मस्कारा मंगाया है मैंने, वाटरप्रूफ मस्कारा है मेबलिन का, स्काई हाई और लेस सेंसेशनल ये मस्कारा है। और इसका एप्लीकेटर मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरीके का है, बाकी आपको यूज़ करने के बाद में बताऊंगी। एप्लीकेटर इस तरीके का है। जनरली मस्कारा में एक या दो कोट लगाने के बाद ही अच्छा आपको इफ़ेक्ट मिलेगा। और जब भी मस्कारा लगाएं तो अपने आई लैशेस को पहले कर्ल कर लें तो आपको और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। फ़िलहाल बस ये शॉपिंग की थी शादी की और अपनी स्किन की और हेयर की केयर के लिए। तो चलिए अब वापस से चलते हैं अपने DIY की तरफ।
पूरी बॉटल के ऊपर मैंने इस तरीके से पेंट कर दिया, लीव्स के ऊपर ग्रीन किया है, डोर के ऊपर मैंने किया है रेड, और बाकी सारी बॉटल के ऊपर मैंने रेड कलर का एक्रेलिक पेंट किया है।
तेरी ठंड नहीं है।
अभी गोल्डन एक्रेलिक पेंट लिया है मैंने ये, और इसको हल्के हाथ से लेकर के मैं इस तरीके से डस्ट करूँगी पूरी बॉटल के ऊपर, जिससे कि इस बॉटल के ऊपर शाइन आ जाएगी और ये डॉट्स जो लगाए थे वो और उभर करके आ जाएंगे। इसके बाद में मेरे पास एक येलो कलर का थोड़ा सा पेपर था, उसका मैंने एक राउंड कट किया और उसके अंदर भी एक राउंड कट किया मेरे बॉटल के ढक्कन के बराबर। उसके बाद में इस तरीके से ट्विस्ट करेंगे हम इस राउंड को, और मैंने उसको पेंट करके चारों तरफ लगा दिया उसके लेस।
और इसके अंदर मैंने ढक्कन को भी चिपका दिया है और इसके बाद में डाल दी है फेरी लाइट। मेरे पास राइस लाइट नहीं थी, अदरवाइज़ राइस लाइट ही इसको यूज़ करना है इसके अंदर, क्योंकि इस वाली से ज़्यादा गर्मी हो जाएगी तो बॉटल फटने का डर है। तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगी कि अगर आप ये बॉटल वेस या बॉटल लैंप बनाते हैं तो इसके अंदर आप राइस लाइट का ही यूज़ करें। कैसी लग रही है तैयार होने के बाद में मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आउटलुक कुछ इस तरीके से है।
दोस्तों, आपको मेरे बॉटल लैंप का आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। मुझे बेसब्री से इंतजार रहेगा आपके कमेंट का। फिलहाल आज का वीडियो इतना ही था, आशा है पसंद आया है। कुछ भी अच्छा लगा ना तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बी हैप्पी, बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.